So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं BHEL के बारे में। सो गाइस, BHEL के ऊपर कई सारे वीडियोस हम बना चुके हैं, कई सस्ते लेवल्स पे हमने कहा भी है स्टॉक को बाय करने की, कई बार हमने यहाँ पर एडवाइस भी दी है और telegram group पर मैंने कई बार अपडेट भी आपको किया है। और टेलीग्राम पर अगर आप ज्वाइन होना चाहते हो तो बिल्कुल ज्वाइन हो सकते हो गाइस। यहाँ पर निफ्टी बैंक निफ्टी के जो भी चार्ट के अपडेट्स हैं मैं देते रहता हूँ, तो बिल्कुल लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जाकर ज्वाइन हो जाना। तो BHEL के बारे में हम बात करने वाले हैं। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल लिमिटेड इसका नाम है और क्या इसके लेवल्स हो सकते हैं। तो गाइस बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक पहले एक बिल्ली के समान था और अब ये बिल्कुल बब्बर शेर बनने के लिए तैयार है। ऑलरेडी काफ़ी तगड़े रिटर्न्स दे चुका है। एक बिल्कुल सस्ते लेवल से स्टॉक यहाँ पर एक तगड़े इंक्रीमेंट के साथ ऊपर बढ़ रहा है। क्या इंक्रीमेंट आया है और आगे क्या ये सही में 200 पार स्टॉक जा सकता है, 200 प्लस क्या ये स्टॉक जा सकता है, तो एक बड़ा क्वेश्चन है। तो गाइस यहाँ पर आंसर मिलेगा बिल्कुल लेवल्स के साथ, तो वीडियो को एंड तक देखना और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो गाइस चलते हैं BHEL के लेवल्स के ऊपर। सो गाइस पहले हम बात करेंगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स के 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर कि क्या लेवल्स होंगे, कल क्या परफॉर्म है स्टॉक कर सकता है। तो आज अगर देखें तो मार्केट भी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी आज बता रहा था, शो कर रहा था, काफ़ी ज़्यादा साइडवेज भी हमें देखने को मिला। परसों का मार्केट भी और कल का मार्केट भी सेम हमें देखने को मिला। और यहाँ पर अगर देखें आज स्टॉक में क्या हुआ तो एक double bottom type pattern create हुआ है। तो कल अगर ब्रेकआउट मिलता है तो एक अच्छा मोमेंटम आएगा ए लेवल पे। तो डबल कंफर्मेशन से यहाँ पर इस बॉक्स को ब्रेक करता है तो एक अच्छा मोमेंटम आ सकता है। ऑलरेडी यहाँ पर दो बार ये रिजेक्शन ले चुका है, थर्ड टाइम इस लेवल को अगर ब्रेक करेगा तो यहाँ पर एक अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिलने वाला है। सेवेंटी सेवन रुपीज़ के अराउंड ये शेयर जा सक जा सकता है। और यूएस मार्केट की अगर बात करें तो यूएस मार्केट भी अच्छा खासा खासा आज परफॉर्म कर रहा है। अगर देखें तो ninety sorry guys nine hundred plus ये चले गया था यूएस मार्केट और यहाँ पर इसका इम्पैक्ट इंडियन मार्केट के ऊपर पड़ेगा और BHEL भी अच्छा मोमेंटम बता सकता है। तो कल के लिए अच्छे लेवल्स हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर देखें तो एक कदम दूर है जो हम हमने टारगेट दिए थे पहले और फोर्टी थ्री रुपीज़ के लेवल पे हमने आपको बाय करने के लिए कहा था और एटी रुपीज़ का टारगेट हमने दिया था। क्लियरली कहा था कि एटी का तक जाएगा ही जाएगा क्योंकि ऑलरेडी ये दो बार रिजेक्शन इस लेवल से खा चुका था और यहाँ पर बिल्कुल यहाँ से रिजेक्शंस थे, यहाँ पर से रिजेक्शंस थे। तो मैंने क्लियरली कह दिया था कि इस लेवल को ब्रेक करता है तो एक बड़ा मोमेंटम आएगा और मोमेंटम आया भी फोर्टी थ्री टू फिफ्टी के लेवल्स के आसपास हमने यहाँ पर बाय करने के लिए कहा था, उसके बाद आप खुद ही देख सकते हो गैस। तो एटी रुपीज़ का जो लेवल है इसे ब्रेक करता है तो यहाँ से और एक अच्छा मोमेंटम आएगा, अच्छे मोमेंटम के साथ ये और आगे जा सकता है गाइस। और वही अगर देखें, जैसे मैंने थंबनेल में यहाँ पर कहा है कि क्या ये स्टॉक 200 प्लस जा सकता है, तो गाइस इसका आंसर है बिल्कुल यस, हाँ बिल्कुल ये जा सकता है। तो देखते हैं इसके लेवल्स क्या कहते हैं बड़े टाइम फ्रेम पर। तो बड़े टाइम फ्रेम पर यहाँ पर अगर देखें तो ताज़ा ताज़ा ब्रेकआउट स्टॉक में मिला है, एक शानदार मोमेंटम के साथ स्टॉक ऊपर जा रहा है, एक तगड़ा लेवल क्रिएट हुआ है जिसे हम फॉलिंग वेज कहते हैं। सॉरी गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक में मैंने पहले भी कहा था इस लेवल पे भी एक शानदार ब्रेकआउट था, उसके बाद ही मोमेंटम आया था और फिफ्टी रुपीज़ के अराउंड बाय करने के लिए कहा था और ब्रेकआउट मिला और यहाँ से भी एक अच्छा मोमेंटम आने की पूरी पॉसिबिलिटीज़ यहाँ पर बन जाती हैं। एटी रुपीज़ का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न भी क्रिएट हो रहा है। तो ब्रेकआउट के बाद यहाँ पर आप देखोगे तो जो टारगेट निकल के सामने आता है वो सीधा 200 के आसपास का है, क्योंकि 200 के लेवल से भी एक फॉल आया था और वहीं पे ये स्टॉक जाके रुकने वाला है। तो सिंपल सा टारगेट है, सिंपल सा टारगेट है बिल्कुल एज अ लॉन्ग टर्म के बेसिस पे आप छोटी क्वांटिटी में भी इन्वेस्ट करते हो तो अच्छा प्रॉफिट आपको हो सकता है। बट इसके रिजल्ट्स तक आप वेट कर सकते हो तो कर लो, क्योंकि रिजल्ट्स के बाद हो सकता है इसके प्रीवियस रिजल्ट्स की बात करूँ तो अच्छे नहीं थे, इस बार भी अच्छे नहीं आए, हम प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। तो रिजल्ट्स के ऊपर डिपेंड करता है काफ़ी कुछ चीज़ें। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.